प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, इस योजना के अंतर्गत उज्ज्वला धारकों को लगातार तीन महीने फ्री गैस सिलेंडर मिलने वाला था, जिसमें अप्रैल और मई में दो लगातार सिलेंडर उनको मिल गए हैं। अब बड़ा बदलाव किया गया है केंद्र सरकार की तरफ से, जिसमें तीसरे गैस सिलेंडर के लिए अब खुद से भुगतान करना होगा। क्या है पूरी जानकारी आपको बताएंगे इस वीडियो में, सो पूरा वीडियो देखिएगा जिससे आपको पूरी जानकारी मिल जाए। सो फ्रेंड, मैं हूं अमित पाठक और आप देख रहे हैं Facts With Amit Pathak. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे ही आप अमर उजाला डॉट कॉम पर आएंगे तो आपको ये हेडलाइन देखने को मिल जाएगी, जिसमें लिखा हुआ है उज्ज्वला योजना, केंद्र ने तीन फ्री गैस सिलेंडर योजना में किया बदलाव, खुद करना होगा तीसरे गैस सिलेंडर का भुगतान। क्या है जानकारी आपको चलिए इसमें पढ़कर हम बता देते हैं। दोस्तों, इसमें लिखा हुआ है केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत दिए जाने वाले तीन फ्री रसोई गैस सिलेंडर व्यवस्था में बड़ा बदलाव किया है। लॉकडाउन में घोषणा की गई थी कि योजना के तहत एक अप्रैल से तीस जून के बीच तीन फ्री गैस सिलेंडर दिए जाएंगे। अप्रैल और मई में जो उज्ज्वला धारक हैं उनको तो गैस सिलेंडर मिल गए, लेकिन आज 25 जून हो गया है, अभी तक तीसरा फ्री गैस सिलेंडर उन्हें नहीं मिला है। इसका कारण आपको बता देते हैं दोस्तों, सिलेंडर खरीदने के लिए एडवांस में उपभोक्ताओं के खाते में धनराशि डाली जा रही थी और उसी धनराशि से वो लोग गैस सिलेंडर बुक करते थे। लेकिन तीसरे रसोई गैस सिलेंडर का भुगतान उपभोक्ताओं को पहले खुद करना होगा, बाद में वो जो राशि है खाते में ट्रांसफर की जाएगी। यानी तीसरे रसोई गैस सिलेंडर के लिए राशि एडवांस में नहीं मिलेगी। उत्तराखंड में भी योजना के दो लाख से अधिक लाभार्थी हैं। इनमें से करीब डेढ़ लाख लोगों ने योजना के तहत सिलेंडर खरीद लिया है और उन्हें उनके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर दिया गया है। सिलेंडर खरीदते ही खाते में आएगी राशि। आईओसी के सेल्स मैनेजर सुधीर कश्यप ने बताया कि अब धनराशि तभी खाते में डाली जाएगी जब लाभार्थी गैस सिलेंडर खरीदेगा। इसके तहत तेल कंपनी एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर के कंफर्मेशन का इंतजार करेगी। यानी जैसे ही संबंधित एलपीजी वितरक तेल कंपनी को सूचना देता है कि यह डाटा तेल कंपनी की वेबसाइट पर अपडेट होगा, वैसे ही संबंधित खाता धारक के खाते में राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो दोस्तों, अभी अगर आप इंतजार कर रहे थे फ्री गैस सिलेंडर का, तो आपको बता दिया जाए, सबसे पहले आपको अपने पैसे से ही गैस सिलेंडर बुक करना है और जैसे ही आप गैस सिलेंडर बुक करते हैं और आप उसका पेमेंट पे कर देते हैं और गैस सिलेंडर रिसीव करते हैं, उसी के बाद आपके अकाउंट में तीसरे गैस सिलेंडर की राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो आप अगर फ्री गैस सिलेंडर का इंतजार कर रहे हैं तो सबसे पहले आप खुद से अपने पैसे से ही भुगतान करें और गैस सिलेंडर खरीदें, उसके बाद ही तीसरी किस्त आपके गैस सिलेंडर की आपके अकाउंट में भेजी जाएगी। तो आशा करता हूं आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें, क्योंकि ऐसा न्यूज़ आपके लिए मैं लेकर आता हूं। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, सलामत रहिए।